हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका BIZARRE CLASSES के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज से इस चैनल पे आपको रेगुलर करंट मिलेंगे, ठीक है। ये करंट जो कि हेल्पफुल रहेंगे आपके आने वाले JKSSB के सारे एग्जाम। कौन-कौन से हमें पता है, finance account assistant, stock asistant, forester और NAIBTEHSILDAR का भी सुनने को आ रहा है, ठीक है दोस्तों। इनफैक्ट ये सारे के सारे सेंट्रल एग्जाम के लिए भी हेल्पफुल रहेगी ये वाली सीरीज, क्योंकि करंट तो चेंज होता ही नहीं है। तो आज जो चीज़ हम पढ़ने वाले हैं, हम कल के करंट पढ़ेंगे, कल की न्यूज़ पढ़ेंगे और कुछ सीएम्स के बारे में जानेंगे जो रिसेंटली इलेक्ट हुए। अब बात करते हैं हम सीधे और सीधे अपने पहले करंट पे चलते हैं कि पहला हमारा करंट क्या बोल रहा है। दोस्तों कल एक बहुत बुरी खबर हमारे पार्लियामेंट से लेके कि लगभग डेढ़ बजे के आसपास जब पार्लियामेंट में जीरो हाउस चल रहा था, जीरो आवर चल रहा था, उस टाइम दो लोग, दो लोग कौन कौन, एक सागर शर्मा, ठीक है, और दूसरा डी मनोरंजन, डी मनोरंजन, ये दो बंदे पार्लियामेंट में घुस जाते हैं सिक्योरिटी ब्रीच करके। उसके बाद आने के बाद ये क्या करते हैं, लोकसभा की विजिटर गैलरी में आ जाते हैं। ये जो ऊपर दिख रही है आपको, ये है विजिटर गैलरी। विजिटर्स गैलरी में आके इनके हाथ में कैनिस्टर होते हैं। अब कैनिस्टर में जो है स्मोक होता है, ये क्या करते हैं, यहाँ से कूद जाते हैं और एमपीज के पास जाके कैनिस्टर से स्मोक गैस छोड़ देते हैं। हालाँकि एमपीज जो है इनको उसी टाइम पकड़ लेते हैं और पुलिस के हवाले कर देते हैं। अब बात करते हैं हम जीरो आवर की, कि जीरो आवर क्या है, ये हम आगे देखें। सबसे पहले हम पार्लियामेंट के बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा कि पार्लियामेंट क्या है। कि दोस्तों हमें पता है कि पार्लियामेंट का अगर हम आर्टिकल्स की बात करें तो पार्लियामेंट में 79 से लेके 122 आर्टिकल आते हैं और पार्ट फिफ्थ में आता है ये, ठीक है। उसके बाद इसमें दो हाउसेस होते हैं, कौन-कौन से, राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा जो है आर्टिकल 80 में आता है और इसको अपर हाउस भी कहा जाता है। अगर अब मैं बात करूं अपर, अपर हाउस की राज्यसभा के बारे में, इसमें कितने मेंबर्स होते हैं, तो सब बता देंगे मेरे को कि सर इसमें जो है हमारे लगभग, लगभग क्या 250 मेंबर्स मैक्सिमम होते हैं, ठीक है ना। अब 250 मेंबर्स में से सर जो 12 होते हैं ये कौन चुनता है, ये चुनते हैं हमारे प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट जी चुनते हैं, किस बेसिस पे चुनते हैं, जो बंदे लिटरेचर में, जो बंदे आर्ट में, जो बंदे साइंस में, सोशल साइंस में, जो अपने इस फील्ड में महारथी होते हैं, इनको चुना जाता है ये पा-, 12 बंदों के अंदर। अब बचे बाकी 238 जो होते हैं वो बाकी इलेक्ट किए जाते हैं अपने प्रोसीजर के अकॉर्डिंग।
ये बात होगी राज्यसभा की। अगर हम बात करते हैं यहाँ से लोकसभा की, तो लोकसभा का आर्टिकल अगर हम देखें वो है आर्टिकल 80 और इसको लोअर हाउस भी कहा जाता है। अगर बात करें इसमें मैक्सिमम मेंबर्स कितने होते हैं, 552। अब दोस्तों मैक्सिमम क्यों कह रहा हूं मैं, मैक्सिमम का ये मतलब है जो हमारे संविधान में लिखा हुआ है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, वो लिखा हुआ है मैक्सिमम कितने होने चाहिए। करंटली कितने हैं, कितने होते हैं, उससे कोई लेना देना नहीं, मैक्सिमम कितने हैं ये बताया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। अब इनमें से अगर मैं बात करूं दोस्तों, इनमें से 530 जो होते हैं, 530 डायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं कहां से, डिफरेंट स्टेट से हमारे इंडिया की। बाकी जो 20 होते हैं ये 20 इलेक्ट किए जाते हैं हमारे यूटी से, यूनियन टेरिटरीज। अब बचे दो, ये दो जो मेंबर्स होते हैं ये हमारे प्रेसिडेंट साहिब चुनते हैं। कौन चुनते हैं, ये कौन होने चाहिए, ये होने चाहिए हमारे एंग्लो इंडियंस होने चाहिए, एंग्लो इंडियंस होने चाहिए, ठीक है पहले, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगर हम बात करते हैं आर्टिकल सेशन ऑफ पार्लियामेंट की, सेशन ऑफ पार्लियामेंट में अगर देखा जाए इसमें आता है आर्टिकल 85, आर्टिकल 85 इसमें तीन सेशंस आते हैं जो हमारे पार्लियामेंट में होते हैं, ठीक है। पहला सेशन जो बजट का होता है, जिसमें बजट बनाया जाता है, ये कब से कब होते हैं, ये होते हैं फेब टू मई। उसके बाद अगर हम बात करें दूसरा होता है हमारा मानसून बजट, जो कब से कब तक होता है, जुलाई टू सितंबर होता है। उसके बाद अगर हम बात करें विंटर सेशन की, जो होता है नवंबर टू दिसंबर, ठीक है दोस्तों, यहां तक समझ आ गई। चलो अब हम आगे चलते हैं। सर इतना तो हो गया, अब देखते हैं पार्लियामेंट। अगर मैं एक इंसान हूं, अगर मैं पार्लियामेंट में जाना चाहता हूं, अगर मैं पार्लियामेंट में जाना चाहता हूं और एक दिन पार्लियामेंट में कैसा होएगा, उधर के मेंबर्स क्या करते हैं, चलो अब हम जानते हैं। दोस्तों पार्लियामेंट का अगर दिन देखें वो शुरू होता है आपका 11 बजे। 11 से 12 बजे के अंदर होता है सबसे पहले क्वेश्चन our. क्वेश्चन आवर्स में क्या होता है, क्वेश्चन आवर में जो मेंबर्स होते हैं वो सरकार से अपने क्वेश्चंस पुट करती है कि हाँ जी भाई इस इस मसले पे हमारा सोल्यूशन निकालो। उसके बाद हमारा शुरू होता है जीरो आवर। अब जीरो आवर जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं लिखा गया, ये हमने खुद बनाया, खुद हमारा सेल्फ मेड है, बट इसमें होता क्या दोस्तों, अगर एमपी को, किसी भी एमपी को किसी भी मसले पे बात करनी हो, इशू पे बात करनी हो, तो उसको नोटिस देना पड़ता है 45 डेज का बात करने के लिए, ठीक है। पर कुछ इश्यूज ऐसे होते हैं जो बहुत अर्जेंट होते हैं, बहुत अर्जेंट होते हैं, इसी अर्जेंसी के लिए हमारा जीरो। अब इस अर्जेंसी को अगर हमें जीरो आवर में कुछ इशू को रेज करना है तो कैसे करना, जो हमारा मेंबर होगा वो 10 बजे से पहले, 10 एएम से पहले जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा उसको एक नोटिस देगा कि ये चीजें मैंने बोलनी है। फिर वो जो अपना इशू है जो बहुत ही अर्जेंट है उसको वो जीरो आवर में बात बना सकता है, अपनी बातें कर।
ये हो गया जीरो और जीरो और के बाद होता है लंच। लंच के बाद दो से छह बजे तक की अगर बात करें, ये हो गया लोकसभा का टाइमिंग, जिसमें लोकसभा अपने लॉज बनाता है, ठीक है। दो से पांच हो गया लोकसभा का टाइम। और अगर बात करें राज्यसभा, राज्यसभा हालांकि दो से लेके पांच बजे तक ही चलता है, ठीक है दोस्तों। ये तीन घंटे चलता है और ये चार घंटे चलता है, ठीक है दोस्तों। यहां तक मेरे को लगता है कि आपको पता चल गया होगा कि पार्लियामेंट में, कि पार्लियामेंट में एक दिन कैसे, ठीक है। अब बात करते हैं जीरो आवर के बारे में थोड़ा सा और, कि सर जीरो आवर एक्चुअली है क्या, जो लिखा हुआ है वो देख लेते हैं। Zero hour is a term used in a parliamentary of India. It is period during which members of parliament can raise important issues. These are the issues that require immediate attention from the government. वही बात कि जो इशू बहुत इंपॉर्टेंट होता है उसका नोटिस हमें दस बजे से पहले देना पड़ता है। In the Indian context, the concept of zero hour was introduced in Parliament nineteen sixty two. ये खुद इंडिया का है, ये अब बना कब? नाइनटीन सिक्सटी टू में। नाइनटीन सिक्सटी टू में first time zero hour use हुआ हमारे पार्लियामेंट में, कब? लोकसभा में। और इसको बनाया किसने था? फर्स्ट टाइम किसके अंडर यूज हुआ? ये हुआ हमारे स्पीकर जो लोकसभा के, जिनका नाम था हुकम सिंह। हुकम सिंह जी के अंदर ये जो है फर्स्ट टाइम यूज हुआ। ये जो फोटो दिख रही है ये हुकम सिंह की ही है, ठीक है दोस्तों, हुकम सिंह जी की ही फोटो है ये। चलो हम आगे चलते हैं। अब आगे बात करें कल, कल वही दिन था जो कल से बाईस साल पहले जब इंडियन पार्लियामेंट में अटैक, बहुत ही दुखद घटना थी जब इंडियन पार्लियामेंट पे अटैक हुआ था दो हज़ार ग्यारह एक, एक को। ये एक अचंभे की बात है, कल भी वही दिन था, एक बाईस साल पहले भी वही दिन था। अगर बात करें दो हज़ार एक को क्या हुआ था, पांच टेररिस्ट जो हैं, पांच टेररिस्ट हमारे पार्लियामेंट में घुस जाते हैं और वो छह पुलिस, दिल्ली पुलिस के जवान, दो पार्लियामेंट के सिक्योरिटी पर्सनल्स को और एक गार्डनर को जो है अटैक करके उनको मार देते हैं, ठीक है, ठीक है दोस्तों। अब हम थोड़ी सी चीजें और भी जान लेते हैं इस कल वाली घटना के अकॉर्डिंग। कल वाली घटना के अकॉर्डिंग अगर बात करें दोस्तों, कल वाली घटना के अकॉर्डिंग जो आज न्यूज आ रही है उसके अकॉर्डिंग लोकसभा के, लोकसभा के, सभा के आठ सिक्योरिटी पर्सनल्स जो हैं, आठ सिक्योरिटी पर्सनल्स को सस्पेंड, सस्पेंड कर दिया, सस्पेंड कर दिया और चार लोगों को गिरफ्तार कर लिया, चार लोगों को डिटेन कर दिया। सर दो बात कर रहे थे, आओ देखें सर, चार लोग कौन थे? सर जो अंदर घुसे वो तो आपने बता दिया, एक था सागर शर्मा।
ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं है ये, नाम नूम नहीं इंपॉर्टेंट है, बस मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, ठीक है, कि ऐसी जानकारी के लिए। दूसरा अनमोल शिंदे, इनको जो है पकड़ लिया। उसके बाद दो बंदे और हैं जो हैं नीलम आजाद, नाम मत याद करते फिर ना यार, डी मनोरंजन, ये ऐसे ही मैं लिख रहा हूँ, डी मनोरंजन, ये जो है ये चार बंदे जो हैं डिटेन कर लिए गए हैं सरकार के द्वारा। अब हम चलते हैं अपने अगले करंट पे, सीधे और सीधे। अगला करंट जो हमारा है वो है, चलो हमें पता है पिछले कुछ दिनों से इलेक्शन का माहौल बहुत गर्म था और राजस्थान की बात करें और राजस्थान के हमारे न्यू जो सीएम बने हैं वो है भजन लाल शर्मा। अब भजन लाल शर्मा इंपॉर्टेंट क्यों? भजन लाल शर्मा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाते हैं ये अपने पॉलिटिकल करियर में फर्स्ट टाइम एमएलए बने, फर्स्ट टाइम एमएलए बने और उसी टाइम ये सीएम बन गए, सीएम ऑफ राजस्थान। ये देखिए, in a surprise decision the BJP on Tuesday selected first time MLA from Jaipur. कौन सी जयपुर की डिस्ट्रिक्ट कहाँ से? सांगानेर से ये एमएलए बने और उनको सीएम बने। उसके बाद अगर हम बात करें डिप्टी सीएम की, दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा जो हैं, ये जो है दो डिप्टी सीएम होंगे राजस्थान के। हालांकि वासुदेव देवानी जो है स्पीकर रहेंगे हमारे। अब राजस्थान के बारे में हम थोड़ी चीजें जान लेते हैं। सबसे पहली चीज कि राजस्थान की कैपिटल क्या है? राजस्थान की कैपिटल है जयपुर। इनके करंट गवर्नर कौन है, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जो कि है Kalraj Mishra. Largest state area wise अगर देखा जाए तो कौन सी है? राजस्थान है, हमें पता है। लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट, देखिए यही क्वेश्चन है जो vlw के एग्जाम में आया। अब एक चीज देखो, JKSSB vlw में यही क्वेश्चन आया था। अब एक चीज यहां से देखने को मिलती है कि स्टैटिक पोर्शन जरूर डाला, बट स्टैटिक भी कहां से डाला, जो करंट में था, ठीक है। इलेक्शंस काफी टाइम से जो थे चर्चा में थे, ठीक है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, इन सब के इलेक्शंस हमारे न्यूज में थे, करंट अफेयर्स में थे, और उसी से क्वेश्चन आ गया हमारा highest milk producing state Rajasthan से, ठीक है दोस्तों। चलिए अब अगले पे चलते हैं। अब मध्य प्रदेश की भी बात कर लेते हैं, तो मध्य प्रदेश में मोहन यादव जी जो हैं हमारे न्यू सीएम, ये कहाँ से हैं? ये उज्जैन साउथ से हैं, उज्जैन साउथ से इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां से ये सीएम बने, ठीक है। यहां से ये एमएलए बने, फिर इनको सीएम बना दिया। जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला, यहां भी दो डिप्टी, यहां भी दो डिप्टी सीएम बनाए गए हैं बीजेपी के द्वारा। और अगर बात करते हैं मध्य प्रदेश इंपॉर्टेंट कैसे हो जाता है सर, मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगूभाई सी पटेल, ये भी याद रखना। और लार्जेस्ट स्टेट है एरिया वाइज, ये तो हमें पता ही है, ठीक है। चलो आगे, अब बात करते हैं तेलंगाना। तेलंगाना में भी हमारे इलेक्शंस हुए। रेवंत रेड्डी, ए रेवंत रेड्डी तेलंगाना के न्यू सीएम बने। ये कहाँ से बने, कौन सी कॉन्स्टिट्यूंसी थी? उज्जैन नहीं है ये, यह कोडानंगल। कोडानंगल कॉन्स्टिट्यूंसी से ये जो है हमारे एमएलए बने और फिर इनको सीएम बना दिया, ठीक है। मल्लू भाटी विकरा, विका, विक्रा माराकास जो है हमारे न्यू डिप्टी सीएम बने हैं तेलंगाना के। अब तेलंगाना की बात कर लेते हैं थोड़ी सी। तो तेलंगाना की बात करें, तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद और गवर्नर कौन है? तमिलिसाई सौंदरराजन, ठीक है, ये जो है गवर्नर। अब गवर्नर्स और सीएम दोनों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारे स्टैटिक पोर्शन से, क्योंकि ये करंट में भी चल रहे हैं और इसी हमारा क्वेश्चन भी आ जाएगा एग्जाम में। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की भी। छत्तीसगढ़ में भी इलेक्शन हुए। विष्णु देव साई जो है शपथ ले ली है इन्होंने छत्तीसगढ़ के सीएम की, और विजय शर्मा और अरुण साहू जो है दो डिप्टी सीएम रहेंगे और विजय रा-, विजय शर्मा जो है 20 दिसंबर को अपनी शपथ ग्रहण करेंगे, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं छत्तीसगढ़ के बारे में भी। छत्तीसगढ़ की जो कैपिटल है वो है रायपुर और इनका गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन जो है इधर के गवर्नर है, ठीक है दोस्तों। यहां तक था आज का हमारा प्यारा सा छोटा सा करंट अफेयर्स। ऐसे ही हम रोज करंट अफेयर्स पढ़ेंगे और एक चीज, हम वो नहीं करेंगे कि पूरा का पूरा बोझ आपके सिर पे रख दूंगा कि सब पढ़ो, पंद्रह पंद्रह बीस बीस करंट अफेयर्स एक दिन के लेके आ जाऊंगा, कोई फायदा नहीं है। थोड़े याद करेंगे, दिन के चार याद करेंगे, बट अच्छे से याद करेंगे कि हमेशा हमें याद रहे। अब ये जो चार हैं, ये जो हमने आज पढ़े पांच छह करंट, ये कल हम रिवाइज करेंगे, देन हम नए करंट पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। चीजें याद करते करते चलेंगे, कम करेंगे पर करेंगे अच्छे से कि अगर आ गया तो कभी भूले ना। और वन डे एग्जाम में एग्जामिनर वही चीज डालता है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, जिनमें करंट के हिसाब से तो 30 से 40 चीजें हो जाती हैं, बट 30 से 40 चीजें थोड़ी ना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप 30 से 40 चीजें पढ़ रहे हो तो अपना आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है ना। उस चीज को कम लाके आपको खुद देखना है कि मोस्ट करंट क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है। तो आज के लिए तो शुक्रिया, कल मिलते हैं इसी समय पे। थैंक यू सो मच, जय हिंद दोस्तों।